संगीतकार सी रामचंदर के सामने दक्षण भारत के सबसे बड़े फिल्मकार शिवाजी गनेशन का उफर था शिवाजी गनेशन सी रामचंदर को अपनी फिल्म में संगीत देने के लिए एक लाख रुपए देने को तयार थे शर्च सर्फ ये थी कि फिल्म के हीरो देवानन के लिए मुहमद रफी गाए संगीत कर सी रामचंद्र मुहमद रफी को बहुत जादा पसंद नहीं करते थे उनकी पहली पसंद थे गायक तलत महमूद लेकिन सी रामचंद्र दक्षिन भारत की इतनी बड़ी फिल्मी हस्ती शिवाजी गनेशन को नाराज भी नहीं करना चाहते थे फिर उन्हें इसके लिए एक लाख रुपया मिल रहा था फिर क्या किया सी रामचंद्र ने बताएंगे आपको आप बस कीजे थोड़ा इंतजार और देखते रहिए ब्लाक और वाइट नमस्कार ब्लाक और वाइट में आपका स्वागत है इस एपिसोड में हम बात करेंगे पच्चास के दशक में मस्ती भरे गाने देने वाले गुणी संगीतकार सी रामचंद्र की और हिंदी सिनमा के महान गायक मुहमद रफी की दुनिया जानती है कि संगीतकार सी रामचंद्र मुहमद रफी को बहुत जादा पसंद नहीं करते थे अनिल विश्वास और सलील चौधरी की तरह सी रामचंद्र भी मुहमद रफी से तभी गाने गवाते जब ऐसा करना उनके लिए जुरूरी होता या कोई मजबूरी पेशाती इन तीनों संगीतकारों की तब पहली पसंद हुआ करते थे गायक तलत महमूद शायद यही वजह है कि मुहमद रफी ने सी रामचंद्र के लिए कुल 77 गाने गाए जिन में 23 सोलो गाने है जबकि संगीतकार सलील चौधरी के लिए मुहमद रफी ने मातर 25 गाने गाए जिसमें 15 सोलो है दोस्तों सी रामचंद्र और मुहमद रफी के बीच भले ही प्यार महबत वाली बात नहीं थी लेकिन उनका रिष्टा बड़ा पुराना था वो इस तरहे कि ये सी रामचंद्र ही थे जिन्होंने 1946 में आई फिल्म सफर में मुहमद रफी को उनका पहला हिट सोलो दिया था गाने के बोल थे कहके भी ना आये तुम अब छुपने लगे तारे इसके बाद 1951 में आई फिल्म सगाई में भी सी रामचंद्र ने मुहमद रफी से एक खुबसूरत गाना गवाया ये वो दोर था जब लता मंगेशकर सी रामचंद्र के लिए लगबग हर गाने में अपनी आवाज से जादू जगा रही थी इस गाने में भी लता मंगेशकर ने ऐसा ही किया था सगाई के बाद 1952 में सी रामचंद्र के फिल्म साक्की के लिए मुहमद रफी ने फिर एक हिट गाना गाया इस गाने में दिख रहे हैं प्रीम नाथ और मधुबाला साल आया था 1954 और इस साल एक फिल्म आई कवी इस फिल्म में संगी दे रहे थे सी रामचंद्र इस फिल्म में तलत महमूद के साथ मुहमद रफी को एक गाना गाना था गाने के बोल थे कविता नाम है ग्यान का कविता नाम है ग्यान का कहा जाता है कि इस गाने की रिकार्डिंग के दौरान संगीतका सीराम चंद्र और गायक मुहमद रफी के बीच गर्मा गर्म बहस हो गई थी जानकारों का मानना है कि ये पहला मौका था जब मुहमद रफी ने किसी को पलट कर जवाब दिया था दरहार सल गाने के रिकार्डिंग के पहले रिहारसल में सीराम चंद्र मुहमद रफी के गाने के अंदाज से खूश नहीं थे उन्होंने मुहम्मद रफी पर एक टिपणी कर दी तुम्हारे जैसे शास्त्री संगीत में निपण गायक को रखने का क्या फाइदा जब तुम मेरे बताने पर भी वो भाव और सुर नहीं ला पाते इस पर मुहम्मद रफी ने भी पलट कर जवाब दिया था ये कैसी बात हुई जब मैं इतने कमपोजरों के लिए गा चुका हूँ और उन्होंने ऐसी कोई शिकायत कभी नहीं की तो फिर आप ऐसी शिकायत क्यों कर रहे हैं दिक्कत क्या है कहा जाता है कि इसके बाद संगीत कासी राम चंदर ने मुहमद रफी की कमाई पर तंस किया था तब मुहमद रफी ने पलटवार किया था तुम मेरे पैसे से जलते हो मामला काफी गर्म हो गया लेकिन गनीमत ये रही कि गाने की रिकार्डिंग कैंसल नहीं हुई मुहमद रफी और तलत महमूद ने अपने अपने हिस्से का गाना गाया और गाने की रिकार्डिंग पूरी हो गई इसके बाद कई सालों तक सीराम चंदर और मुहमद रफी ने साथ काम नहीं किया लेकिन 1957 में आई फिल्म नौशेरवान आदिल के लिए दोनों फिर साथ आये इस गाने में लता मंगेशकर ने हमेशा की तरह फिर एक बार जादू जगाया 1958 में दक्षिन भारत के जाने माने कालाकार शिवाजी गनेशन एक फिल्म लेकर आये थे नाम था अमर दीब सेंसर बोर्ड ने फिल्म रिलीस की थी जनवरी 1969 में इस फिल्म में थे देवानन वैजन तिमाला और पदमिनी कहा जाता है कि गायक तलत महमूद सी रामचंद के चहेत गाय थे और तब तलत महमूद वैसे भी देवानन के लिए गाते थे लेकिन दिक्कत ये हुई कि शिवाजी गणेशन ने सी रामचंद के सामने ये शर्ट रख दी कि उन्हें देवानन के लिए मुहम्मद रफी की आवास चाहिए शिवाजी गणेशन बदले में इस फिल्म के लिए सी रामचंद को एक लाख रुपया बतार फीज देने को तैयार हो गए उन दिनों सी रामचंद का मारकेट रीट भी एक लाख रुपया ही था अब सी राम चंदर क्या करें वो शिवाजी गणेशन को नाराज नहीं करना चाहते थे फिर उन्हें इसके लिए पूरे एक लाख मिल रहे थे लहाजा वो देवानन्द के लिए मुहमद रफी को लेने पर राजी हो गया इस गाने में मुहमद रफी के साथ दिया है आशा भोसले ने इस गाने का एक साथ वर्जन भी है इस गाने को लिखा है राजे इंदर क्रिश्न ने कहा जाता है कि 1959 में फिल्म अमर्दीब के दौरान ही लता मंगेशकर से उनका रिश्टा तूट गया था और इस गाने के साथ फिल्म के बागी बचे गानों को भी आशा भोसले को गाना पड़ा था किताबें बताती हैं कि अमर्दीब और 1969 में ही आई फिल्म पेगाम आखरी दो ऐसी फिल्मे थी जिनके लिए संगीतकार सी रामचंदर को एक लाख रुपिया दिया गया था ये दोनों ही फिल्मे साथ की थी और ये कैसा सायोग था कि दोनों ही फिल्मों में मुहम्मद रफी थे जो संगीतकार सी रामचंदर की पहली पसंदर नहीं थे कहा जाता है कि लता मंगेशकर के अलग होते ही सी रामचंदर की खिसमत ने उनका दामन छोड़ दिया था और यही वज़ा है कि इसके बाद उनका करियर धलान पर चला गया था इस एपिसोड में आज बस इतना ही अगले एपिसोड में आपसे फिर होगी मुलाखात तब तके लिए हमें इज़ाज़त दीजिए नमस्कार झाल झाल